नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar के बाजार में अब मिलेगी मछली से बनी कई उत्पाद। Inter और मैट्रिक परीक्षा शुरू होने से आधे घंटे पहले तक प्रवेश। BSSC द्वितीय Inter स्तरीय परीक्षा के लिए 200 गुना ज्यादा आवेदन। अयोध्या के श्रीराम मंदिर के लिए जाएगी मिथिला का पाग पान और मखाना। आईपीएल नीलामी में Bihar के दो लाल का कमाल। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar के बाजार में अब मिलेगी मछली से बनी कई उत्पाद। Bihar सरकार के पशु व मत्स्य संसाधन विभाग के द्वारा Bihar में मछलियों के लजीज रेडी टू ईट व्यंजन जैसे fish pickle, fish balls, fish cutlet, fish curry को एएलयू पैक में तैयार कर बेचे जा सके, इसके लिए Bihar के निजी क्षेत्रों में इसकी पांच इकाइयां लगाने का निर्णय लिया गया है। बता दें कि इन इकाइयों में ही उत्पाद को तैयार किया जाएगा और फिर उसे Bihar के बाजार में उतारा जाएगा। वहीं इससे राज्य के लोगों को, खास तौर पर मछली के व्यापार से जुड़े लोगों को रोजगार भी मिल सकेगा। मालूम हो कि राज्य के सभी मछली बाजारों से वर्तमान में 2.4 लाख टन मत्स्य अपशिष्ट निकल रहे हैं, जिनमें से 500 टन ड्राइड फिश स्केल तथा 1 लाख टन फिश साइलेज तैयार किया जाएगा और बाकी बचे अपशिष्ट का जैविक खाद पशु आहार बनाने में इस्तेमाल किया जाएगा। मछलियों की त्वचा से निकलने वाली फिश स्केल को कॉस्मेटिक बनाने वाली कंपनियों को बेचा जाएगा। BSSC द्वितीय Inter स्तरीय परीक्षा के लिए 200 गुना ज्यादा आवेदन। Bihar कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा आयोजित की जाने वाली द्वितीय Inter स्तरीय परीक्षा के लिए 200 गुना ज्यादा आवेदन किए गए हैं। बता दें कि इस परीक्षा के तहत बारह हजार एक सौ निन्यानवे पदों को भरा जाना है, जिसके लिए 25 लाख आवेदन किए गए हैं। ऐसे में अभ्यर्थियों की संख्या को देखते हुए परीक्षा पाँच से छह चरण में आयोजित करने के कयास लगाए जा रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख ग्यारह दिसंबर दो हज़ार तेईस तक निर्धारित की गई थी। वहीं मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार इस परीक्षा का आयोजन अगले वर्ष मार्च महीने में आयोजित किया जा सकता है। हालांकि इसको लेकर अभी तक आधिकारिक तौर पर कुछ नहीं कहा गया है। Bodhgaya पहुंचे Arunachal Pradesh के मुख्यमंत्री। बीते दिन Arunachal Pradesh के मुख्यमंत्री पेमा खांडू Bihar के Bodhgaya पहुंचे, जहां उन्होंने रामपुर गांव के महुआबाद स्थित मोहल्ले में Arunachal Pradesh सरकार द्वारा तैयार किए गए कल्चरल सेंटर सह स्टेट गेस्ट हाउस का विधिवत रूप से उद्घाटन किया गया। इस दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि देश में हिंसा बढ़ रही है, वैसे में बुद्धिज्म एक शांति के प्रति विश्व शांति के महत्वपूर्ण योगदान दे रहा है। उन्होंने कहा कि 2024 में नरेंद्र मोदी की सरकार बनने जा रही है। पीएम मोदी के कार्यकाल में विकास हो रहा है। यही विकास कार्य अगर 30 साल पहले से होता तो नॉर्थ ईस्ट काफी विकसित हो गया होता। मालूम हो कि मुख्यमंत्री पेमा खांडू आज यानी कि 20 दिसंबर को महाबोधि सांस्कृतिक केंद्र में आयोजित हुए इंटरनेशनल संघ फोरम के उद्घाटन समारोह में भी शिरकत हुए, जो कि तीन दिवसीय फोरम है। Inter और मैट्रिक परीक्षा शुरू होने से आधे घंटे पहले तक प्रवेश। Inter व मैट्रिक वार्षिक परीक्षा को लेकर Bihar विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इस परीक्षा में शामिल होने वाले परीक्षार्थियों को परीक्षा शुरू होने से आधे घंटे पहले तक प्रवेश दिया जाएगा। ऐसे में अगर प्रथम पाली की परीक्षा की शुरुआत साढ़े नौ बजे से हो रही है तो परीक्षार्थियों को नौ बजे तक परीक्षा केंद्र में प्रवेश करवाया जाएगा। वहीं अगर हम बात करें दूसरे पाली की परीक्षा के बारे में तो दूसरे पाली की परीक्षा की शुरुआत दो बजे से हो रही है। ऐसे में परीक्षार्थियों को डेढ़ बजे तक परीक्षा केंद्र में प्रवेश दिया जाएगा। मालूम हो कि इस बात की जानकारी बोर्ड के द्वारा जिला शिक्षा कार्यालय के माध्यम से सभी स्कूल प्राचार्य को देने का निर्देश दिया गया है ताकि वे परीक्षार्थियों को ये जानकारी दे सकें। Corona को लेकर Bihar के अस्पतालों को किया गया अलर्ट। एक तरफ जहां केंद्र सरकार की ओर से Corona के नए वेरिएंट जे एन एक को लेकर अलर्ट जारी किया गया है, तो वहीं अब राज्य सरकार की ओर से भी इसको लेकर अलर्ट जारी कर दिया गया है। बता दें कि Bihar सरकार के स्वास्थ्य विभाग के द्वारा राज्य के सभी अस्पतालों को निर्देश देते हुए कहा गया है कि वे Corona से निपटने के लिए आवश्यक तैयारी करके रखें। वहीं वहीं इसके साथ ही विभाग की ओर से चिकित्सकों को मास्क पहनकर रखने का भी सुझाव दिया गया है और साथ ही लोगों को भी सावधानी बरतने की सलाह दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज यानी कि बुधवार को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया के द्वारा देश के सभी राज्यों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से समीक्षा बैठक की जाएगी, जिनमें Bihar से भी स्वास्थ्य विभाग के वरीय अधिकारी शामिल होंगे। Bihar-UP से चलने वाली चौदह ट्रेनें रद्द। पूर्वोत्तर रेलवे के Chapra स्टेशन पर चल रहे yard remodelling, Chhapra एवं Gautam Sthan के बीच विद्युतीकरण, Chapra और छपरा कचहरी के बीच तीसरी लाइन के commissioning हेतु NI कार्य को लेकर Bihar-UP से चलने वाली चौदह ट्रेनों को अगले बीस दिनों तक के लिए रद्द कर दिया गया है। बता दें कि जिन ट्रेनों को रद्द किया गया है उनमें गाड़ी संख्या शून्य पाँच दो चार एक और शून्य पाँच दो चार दो सोनपुर पंचदेवरी सोनपुर स्पेशल गाड़ी संख्या एक पाँच शून्य दो आठ और एक पाँच शून्य दो सात गोरखपुर हटिया गोरखपुर मौर्य एक्सप्रेस गाड़ी संख्या एक दो पाँच दो नौ और एक दो पाँच तीन शून्य लखनऊ पाटलिपुत्र लखनऊ एक्सप्रेस गाड़ी संख्या एक पाँच दो सात नौ और एक पाँच दो आठ शून्य सहरसा आनंद विहार सहरसा पूर्बिया एक्सप्रेस गाड़ी संख्या एक तीन एक तीन सात और एक तीन एक तीन आठ कोलकाता आजमगढ़ कोलकाता एक्सप्रेस गाड़ी संख्या एक तीन एक शून्य पाँच और एक तीन एक शून्य छः सियालदह बलिया सियालदह एक्सप्रेस गाड़ी संख्या एक नौ एक छः पाँच और एक नौ एक छः छः अहमदाबाद दरभंगा अहमदाबाद साबरमती एक्सप्रेस गाड़ी संख्या शून्य नौ चार छः पाँच और शून्य नौ चार छः छः अहमदाबाद दरभंगा अहमदाबाद स्पेशल ट्रेन शामिल है। Bihar अमीन कानूनगो एएसओ और क्लर्क भर्ती परीक्षा परिणाम घोषित। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो Bihar डीएलआरएस भर्ती के अंतर्गत दस हजार से अधिक पदों पर भर्ती के लिए आयोजित लिखित परीक्षा में शामिल हुए थे तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि Bihar संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद के द्वारा Bihar सरकार के भू अभिलेख एवं परिमाप निदेशालय के अंतर्गत राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में अमीन कानूनगो सहायक बंदोबस्त अधिकारी और क्लर्क के कुल दस हजार एक सौ एक पदों पर भर्ती के लिए ली गई परीक्षा के परिणाम घोषित कर दिए गए हैं। ऐसे में उम्मीदवार अपना परिणाम देखने के लिए बोर्ड की आधिकारिक website B C E C E board dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर अपने रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ की मदद से देख सकते हैं।
अयोध्या के रामलला के दर्शन के लिए Bihar से रोज खुलेंगी 100 से ज्यादा ट्रेनें। 22 जनवरी 2024 को अयोध्या में बने राम मंदिर का उद्घाटन होने वाला है। ऐसे में Bihar के लोग भी अयोध्या के रामलला के दर्शन कर सके, इसलिए बीजेपी के द्वारा Bihar के तमाम जिलों से हर रोज 100 से ज्यादा ट्रेनों के परिचालन का निर्णय लिया गया है, जिसकी शुरुआत 23 फरवरी से होगी, जो कि मार्च के अंतिम सप्ताह तक चलेगी। बता दें कि इस कार्य को करने में प्रतिदिन तीन करोड़ चौबीस लाख रुपए का खर्च आएगा। इस बारे में भाजपा के वरिष्ठ नेता प्रेम रंजन पटेल के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि लंबी लड़ाई के बाद अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण हुआ है। रामलला दर्शन कार्यक्रम के जरिए हम लोगों को आंदोलन से जोड़ना चाहते हैं। हर विधानसभा क्षेत्र से श्रद्धालुओं को हम अयोध्या दर्शन के लिए ले जाएंगे। इसके लिए हर रोज सौ से ज्यादा ट्रेनें खुलेंगी। इसके अलावा रहने खाने की व्यवस्था भी पार्टी ही करवाएगी। टमाटर के नीचे छिपाकर लाई जा रही शराब बरामद। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी शराब तस्करों के द्वारा आए दिन नए नए तरीकों से तस्करी को अंजाम दिया जा रहा है। बता दें कि ताजा मामला Bihar की राजधानी पटना के रूपसपुर थाना क्षेत्र के गोला रोड का है, जहां रूपसपुर पुलिस के द्वारा मिली गुप्त सूचना के आधार पर गोला रोड में सघन चेकिंग अभियान चलाकर एक राजस्थान नंबर की पिकअप गाड़ी में टमाटर के नीचे से एक सौ उनचास पेटियां शराब बरामद की गई। वहीं इसके बाद उक्त गाड़ी को रूपसपुर थाना ले जाया गया। वहीं इस दौरान पुलिस के द्वारा पिकअप के ड्राइवर और उसके साथ मौजूद एक अन्य सहयोगी को भी गिरफ्तार किया गया है। फिलहाल इस पर कार्रवाई की जा रही है। अयोध्या के श्री राम मंदिर के लिए जाएगा मिथिला का पाग, पान और मखाना। 22 जनवरी 2024 को अयोध्या में नवनिर्मित राम मंदिर का उद्घाटन किया जाएगा। ऐसे में पटना का महावीर मंदिर के द्वारा पाहुन राम के लिए उनकी ससुराल मिथिला का पाग, पान और मखाने के साथ कई और उपहार भेजने का काम किया जाएगा। हालांकि अब तक यह पूरी तरह से तय नहीं हो पाया है कि अयोध्या के राम मंदिर के लिए मिथिला से खास उपहार में और क्या क्या भेजा जाएगा। वहीं इसके अलावा रोहतास के मोकरी गांव के विश्व प्रसिद्ध गोविंद भोग चावल से रामलला का भोग रामलला के मंदिर में अखंड दीप जलाने के लिए गाय का घी महावीर मंदिर की ओर से भेजा जाएगा। बता दें कि महावीर मंदिर न्यास की ओर से अयोध्या में राम रसोई और सीतामढ़ी में सीता रसोई के जरिए प्रतिदिन हजारों श्रद्धालुओं को निःशुल्क भोजन कराया जाएगा। सांसदों के निलंबन पर लालू की बेटी Rohini Acharya का बीजेपी पर हमला। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की बेटी Rohini Acharya भले ही राजनीति में नहीं है, लेकिन वो अपने बातों को समय समय पर लोगों तक पहुंचाते रहती हैं। इसी कड़ी में अब Rohini Acharya के द्वारा सांसदों के निलंबन मामले में बीजेपी को घेरने का काम किया गया है। बता दें कि Rohini Acharya के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर लिखा गया है कि श्री रामचंद्र कह गए सिया से, ऐसा कलयुग आएगा, माफी वीर के औलादों के हाथों देश का लोकतंत्र लूट जाएगा। इसके साथ उन्होंने एक और ट्वीट किया और लिखा कि बीजेपी सरकार पर नकेल कसने का कारगर कौशल हुनर लालू जी के ही पास है। आज संसद को और जनसंघर्ष के बदौलत लोकतंत्र की रखवाली की मुहिम को लालू जी की ही कमी खल रही है। अगर लालू जी वहां होते और स्वास्थ्य संबंधित पाबंदियों से बंधे नहीं होते तो लोकतंत्र का गला घोटने वाली बीजेपी की फांसीवादी सत्ता को उसकी असली औकात का आभास करा देते।
सीएम नीतीश के सीट शेयरिंग के समाधान पर सभी दलों ने भरी हामी। बीते दिन दिल्ली में आयोजित इंडिया गठबंधन के बैठक में Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kr के द्वारा सीट शेयरिंग के काम को फाइनल करने को कहा गया। उन्होंने कहा कि इस मुद्दे पर काफी विलंब हो गया है, इसलिए तीव्र गति से इस संबंध में निर्णय लिया जाए। इस बारे में फैसला करने के लिए राज्य स्तर पर कमेटी का गठन किया जाए और सीट शेयरिंग की बात हो फिर तुरंत बाद अभियान आरंभ की जाए। इस अभियान के तहत सामूहिक रूप से लोगों के बीच जाकर उद्देश्य पर बात की जाए। ऐसे में सीएम नीतीश के संबोधन पर सभी दलों के द्वारा सहमति दी गई। सभी दलों की यही राय थी कि सीट शेयरिंग के मसले पर देर हो रही है। 21 दिसंबर को Bihar आएंगे आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत। 21 दिसंबर 2023 को आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत Bihar के भागलपुर आने वाले हैं, जहां वो 22 दिसंबर को सुबह साढ़े नौ बजे महर्षि मेही कुप्पा घाट पहुंचेंगे और वहां मौजूद आचार्य साधु सन्यासियों से मिलकर कई बिंदुओं पर वार्ता करेंगे। वहीं इस दौरान वो महर्षि मेही पर बनी डॉक्यूमेंट्री फिल्म महर्षि मेही एक व्यक्तित्व एक विचार का मूक आउट भी जारी करेंगे। गौरतलब है कि आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत साढ़े नौ बजे सुबह कुप्पा घाट परिसर में पहुंचकर महर्षि मेही परमहंस जी महाराज और संत सेवी महाराज के समाधि स्थल पर पुष्पांजलि करेंगे। उसके बाद संतमत प्रवचन के प्रसाल में पहुंचकर लोगों को संबोधित करेंगे। बता दें कि यह जानकारी अखिल भारतीय संतमत सत्संग महासभा महर्षि मेही आश्रम कुप्पा घाट के महामंत्री दिव्य प्रकाश के द्वारा दी गई है। आईपीएल नीलामी में Bihar के दो लाल का कमाल। बीते दिन यूएई में आईपीएल 2024 का ऑक्शन आयोजित किया गया, जिसमें Bihar के दो लाल के द्वारा भी कमाल दिखाया गया है। बता दें कि Bihar के गोपालगंज के साकिब हुसैन, जो कि तेज गेंदबाज है, उन्हें शाहरुख खान की टीम कोलकाता नाइट राइडर्स के द्वारा उनके बेस प्राइस 20 लाख रुपए में खरीदा गया है, जिसके बाद उन्हें Bihar क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष राकेश कुमार तिवारी के द्वारा उन्हें बधाई दी गई है। वहीं इसके अलावा दरभंगा के सुशांत मिश्रा को गुजरात टाइटंस के द्वारा दो दशमलव दो शून्य करोड़ रुपए में खरीदा गया। बता दें कि इन सब के अलावा दूसरे राज्य से खेल रहे पटना के ईशान किशन, गोपालगंज के मुकेश कुमार, नालंदा के वीर प्रताप सिंह और सासाराम के आकाशदीप अगले वर्ष आईपीएल में जलवा दिखाते नजर आएंगे। केएल राहुल ने इस वजह को बताया दूसरे ओडीआई में हार का कारण। बीते दिन भारत को साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेले गए तीन मैचों की वनडे सीरीज के दूसरे मैच में आठ विकेट से हार का सामना करना पड़ा। वहीं हार के बाद टीम इंडिया के कप्तान केएल राहुल के द्वारा इस हार का कारण बताया गया। उन्होंने कहा कि मैंने टॉस जीता, लेकिन पहले हाफ में विकेट से थोड़ी मदद मिल रही थी। यह एक मुश्किल विकेट था। साई के साथ मिलकर मैंने कुछ रन जोड़े, लेकिन अगर हम 100 रन की साझेदारी कर पाते तो हम टीम के लिए 50 से 60 रन ज्यादा मिल सकते थे। उन्होंने कहा कि हम यहाँ से यह सीख लेंगे, अगर हम 240 तक पहुंच पाते तो वो एक अच्छा स्कोर होता। हम समय समय पर विकेट गंवाते रहे और दक्षिण अफ्रीका को भी विकेट से मदद मिल रही थी। हम हर खिलाड़ी के खेल, गेम प्लान और उस जिसमें वे कंफर्टेबल हो उस पर भरोसा करते हैं। अब हम मैदान पर जो हुआ उसे यहीं छोड़ते हुए अगले मैच पर ध्यान देने की कोशिश करेंगे। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, Corona के किस नए वेरिएंट को लेकर अलर्ट किया गया है? ऑप्शन ए जे एन एक, option B alpha, option C delta, option D इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए जे एन एक। अगला सवाल, Bihar में मछलियों के लजीज रेडी टू ईट व्यंजन को तैयार करने के लिए कितनी इकाइयां लगाने का निर्णय लिया गया है? ऑप्शन ए दो, ऑप्शन बी पाँच, ऑप्शन सी आठ, ऑप्शन डी दस। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पाँच। अगला सवाल, Bihar-UP से चलने वाली कितनी ट्रेनें रद्द की गई हैं? ऑप्शन ए पाँच, ऑप्शन बी आठ, ऑप्शन सी बारह, ऑप्शन डी चौदह। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी चौदह। अगला सवाल, अयोध्या के श्री राम मंदिर का उद्घाटन कब किया जाएगा? ऑप्शन ए बाईस जनवरी 2024, ऑप्शन बी 24 जनवरी 2024, ऑप्शन सी 26 जनवरी 2024, ऑप्शन डी 28 जनवरी 2024। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए बाईस जनवरी 2024। अगला सवाल, BSSC द्वितीय Inter स्तरीय परीक्षा के लिए कितने आवेदन किए गए हैं? Option A 22 lakh, option B 24 lakh, option C 25 lakh, option D 28 lakh. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 25 लाख। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है धीरज कुमार यादव, ब्रजेश कुमार, रंजीत मिश्रा, ऋषिकेश शाह, नौशद राजा, बाबूलाल मरांडी, अनवर करीम खान, मोहम्मद सकीर हुसैन, कुश कुमार यादव, नन्नू गोलू कुमार, सदुल्लाह पलवी, खुशी शर्मा, गोनर शर्मा, रंजीत मिश्रा, रवि कुमार राम। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार के के पाठक के द्वारा Bihar के शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने के लिए जो कदम उठाए जा रहे हैं वह सही है या नहीं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।